तो हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब। चलिए आज हम सब मिलकर बनाते हैं प्रसाद वाली बूंदी। सबको अपना बचपन तो शायद याद ही होगा जब हम लाइनों में लगते थे मंदिर के बाहर और बूंदी का प्रसाद लेने के लिए, वो थोड़ा सा प्रसाद भी मिलता था लेकिन मज़ा बहुत आता था खाने में। तो आज हम उसको घर में बना रहे हैं। उसके लिए मैंने एक कटोरी बेसन लिया है। उसी कटोरी के नाप से हम सभी काम करेंगे। उस एक कटोरी बेसन में थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आप उसको फेंट लीजिएगा। आपने एक मिक आपने एक फ्लोइंग कंसिस्टेंसी वाला बैटर बनाना है, ना बहुत थिक होना चाहिए और ना ही बहुत पतला होना चाहिए। और उसमें हम एक छोटा टीस्पून, आधा टीस्पून हम उसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर और बेकिंग पाउडर डाल के इसको मिक्स कर लेंगे। और साथ में एक टेबलस्पून इसमें जाएगा वेजिटेबल ऑयल। वेजिटेबल ऑयल जब हम इसमें डालते हैं तो उससे बहुत सॉफ्ट बनेंगी। And baking soda baking powder डालने से या बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर डालने से, जो भी डालेंगे आप दोनों में से एक चीज़ डालिएगा, जो भी डालेंगे वो काफ़ी अच्छी फ्लफ़ी टाइप की बनेगी। बस उसके बाद हम उसे पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। दूसरी तरफ हमने एक पैन में जिस कटोरी से हमने बेसन लिया था उसी कटोरी से हमने पानी को नापना है और उसी कटोरी से हमने शुगर को नापना है। दोनों चीज़ों को नाप कर हम पकने के लिए इसको छोड़ देंगे। हमने एक तार वाली चाशनी जैसी, मतलब अच्छे से ये चीनी इसमें घुल जाए, कच्चेपन की महक ना रहे और कच्चे पानी की महक ना आए, इतना हमने इसको पका लेना है। आपने ये बूंदी बनाने के लिए इस तरह का एक स्कीमर, जिसे हम हिंदी में झरना बोलते हैं, वो ले लीजिएगा। सबके पास अलग-अलग साइज़ के और अलग-अलग तरह के भी होते हैं। बस अगर आप बहुत ज़्यादा ऑयल डालेंगे तो तो आप ज़्यादा डालिएगा। मैंने इसमें शुरू में थोड़ा सा गलती की है कि मैंने ऑयल कम रखा और इसमें बूंदी ज़्यादा डाल दी, इसलिए क्या होगा उसकी वजह से ये आपस में चिपकेगी। एनी how बाद में वो मैंने सब तोड़ ताड़ के ठीक कर दी थी, सब ठीक हो गई थी। लेकिन आप इसको बनाते टाइम इस तरह का ध्यान रखिएगा, थोड़ी बहुत इस तरह की मिस्टेक कभी हो जाती है बस। और दूसरा, फ्राई करते टाइम हमने इस बात का भी ध्यान देना है कि हमने इसको सिम गैस पे फ्राई करना है, सिम आंच पर, धीमी आंच पे फ्राई करना है और इसको बहुत अच्छे से अंदर तक पकने देना है, क्योंकि बेसन में एक अजीब सी महक होती है और अगर हम बेसन को बहुत अच्छे से नहीं पकाएं तो वो महक इसकी बनी रहेगी। इसलिए हम इसका जब तक इसका येलो कलर से थोड़ा डार्क कलर ना हो जाए तब तक हम इसको नहीं मानेंगे कि हमारी बूंदी पक चुकी है, फ्राई हो चुकी है। हम इसको बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब तक ये अच्छे से फ्राई नहीं होगी आप इसको निकालिएगा नहीं। दूसरी साइड पर हम आप बीच बीच में अपनी चाशनी भी चेक करते रहेंगे। आप चाहे तो उसमें केवड़ा एसेंस, केवड़े का वाटर या फिर आप उसमें इलायची भी ऐड कर सकते हैं। मैंने उसमें कुछ भी ऐड नहीं किया। ये बूंदी तो सिंपल ऐसी खाने में मुझे बहुत पसंद आती है और मेरे बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। उन्हीं की डिमांड पर ये रेसिपी आज बन रही है। बस देखिए, फ्राई करने के लिए अभी हम इतनी जल्दी में नहीं निकाल रहे हैं, हम इसे बहुत अच्छे से फ्राई कर रहे हैं। दूसरी साइड पर देखा तो चाशनी भी तैयार हो गई है। बस चाशनी तैयार हो गई है। अब इस चाशनी के ठंडे होने का और बूंदी के ठंडे होने का वेट करेंगे। गरम-गरम हम नहीं डालेंगे। अगर हम गरम-गरम दोनों चीज़ों को एक दूसरे के अंदर डाल देंगे तो बूंदी फटके, जैसे वो पकौड़ियाँ नहीं फट जाती कई बार, वैसे ही हो जाएगी। इसे दोनों चीज़ों को ठंडा होने दीजिए। जब ठंडा हो जाए तब हम इस चाशनी में ये बूंदी को एक घंटे के लिए डाल के अच्छे से मिक्स करके हम इसको छोड़ देंगे और एक घंटे बाद हमको हमारी रसीली, स्वादिष्ट, टेस्टी बूंदी मिल जाएगी। बस <clears throat> खाइए और इन्जॉय कीजिए। बस एक घंटे तक मैंने इसको इसके अंदर डिप करके रख दिया है। अब एक घंटे में क्या होगा, ये जो चाशनी है ये पूरी एब्जॉर्ब हो जाएगी बूंदी के अंदर और बस फिर हमारी बूंदी तैयार। और उसके बाद हम इसे खाएं, एंजॉय करें, भगवान के प्रसाद में चढ़ाने के लिए जाएं। ये देखिए इतनी अच्छी रसीली बूंदी तैयार है। अभी हल्की सी ये जो गीलापन है ये थोड़ी देर बाद जब इसमें चाशनी बहुत अच्छे से और चली आएगी और सूख जाएगी तो ये चला जाएगा। बट ये खाने में बहुत अमेजिंग है, बहुत ही टेस्टी है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Bye bye.